चलो आज बात करते हैं BMS degree के बारे में। BMS degree की फुल फॉर्म है bachelor Ayurvedic medicine surgery. BMS करने के बाद आप अपनी लाइफ में, अपने फ्यूचर में बहुत ही अच्छा कुछ कर सकते हैं और एक आप आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर बन सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता ही नहीं है और पेरेंट्स बिल्कुल अनजान है कि आप BMS करने के बाद भी PG degree कर सकते हैं। जी हाँ, और PG भी किस चीज़ में? आप जाइए मेडिसिन, काय चिकित्सा, आप जाइए सर्जरी, शल्य तंत्र, आप जाइए पीडिया, बाल रोग विशेषज्ञ, आप जाइए गायना, स्त्री रोग विशेषज्ञ। तो यही है, यानी कि आप BMS करने के बाद भी अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकते हैं, PG कर सकते हैं। इसके अंदर आप इसके अंदर स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता ही नहीं है कि BMS के बाद भी वो इस डिपार्टमेंट में इस तरीके से आगे स्टडी कंटिन्यू कर सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगी, BMS आपकी 5.5 साल की डिग्री है। जिन स्टूडेंट्स का फ्यूचर में डॉक्टर बनने का ड्रीम है और वो चाहते हैं कि वो बहुत अच्छा कुछ करें, तो आज के टाइम में आयुर्वेदा बहुत ग्रोइंग चीज़ है। आप प्लीज़ आयुर्वेदा में जाइए। BMS degree 5.5 साल के लिए है, 4.5 साल के लिए इसमें आपकी स्टडी है और 1 साल की इंटर्नशिप है। इंटर्नशिप 1 साल आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में की जाएगी। और BMS करने के लिए government seats, private seats and deemed university also available है। अगर आप चाहते हैं कि BMS आपका गवर्नमेंट कॉलेज में हो जाए तो आपको बहुत अच्छा NEET UG 2024 में आपको बहुत अच्छा गुड स्कोर करना होगा। बहुत सारे बच्चों को ये लगता है कि विदाउट नीट हम BMS कर सकते हैं, तो इम्पॉसिबल। विदाउट नीट आप BMS नहीं कर सकते हैं। आपको BMS करने के लिए NEET UG में पार्टिसिपेट ज़रूर करना होगा। जैसे कि आप उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, 720 का आपका एग्जाम होगा और उसका क्वालिफाई स्कोर जो भी रहेगा, जैसा कि 2023 में था 137 जनरल कैटेगरी के लिए, मे बी इस बार आपका अप्रोक्सीमेटली से 145 तक जाता है, तो आपको यानी कि क्वालिफाई करना ही ज़रूरी है, क्वालिफाई करना ही पड़ेगा। बहुत सारे नीट फेल बच्चे ये सोचते हैं कि अगर उनका MBBS में नहीं हुआ तो वो BMS में कर सकते हैं, तो वो गलत चीज़ है। ऐसा नहीं, वो लास्ट 3 इयर्स था कि नीट फेल बच्चों का एडमिशन हो जाता था। अगर आप चाहते हैं कि इंडिया के टॉप medical college में BMS में आपका एडमिशन हो जाए तो आप shiksha med से कांटेक्ट कीजिए। Shiksha med private limited company का हेड ऑफिस सेक्टर 34 चंडीगढ़ में स्थित है। हाय, मैं doctor Shabnam, MD of Shiksha Med, आपकी अपनी medical advisor. अगर आप चाहते हैं कि आपको बहुत अच्छा medical college मिले फॉर BMS के लिए, तो आप हमसे तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए। हम आपके पास इंडिया के सभी टॉप मेडिकल कॉलेजेस अवेलेबल हैं, उसके बारे में हम आपको प्रॉपर गाइड करेंगे। कहाँ पर आपका एकेडमिक बहुत अच्छा है, कहाँ पर आपकी OPD बहुत अच्छी है, क्योंकि ऐसे कॉलेज में आपका जाना ज़रूरी है जहाँ पर स्टडी के साथ साथ आपको पेशेंट फुटफॉल भी मिले, जो कि आप आप OPD देख पाए। अगर आपका वहाँ पर पेशेंट फुटफॉल ही कम होगा तो आपका डायग्नोसिस क्लियर नहीं हो पाएगा और आपके बहुत सारे डाउट रह जाएंगे। तो आप बिल्कुल भी ये मत समझे कि BMS degree किसी भी MBBS degree से पीछे है। देखो, MBBS जो है वो एलोपैथिक में एक टॉप ब्रांच है, BMS है जो वो एक आयुर्वेदा में टॉप ब्रांच है। दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों को आप बिल्कुल भी मर्ज मत कीजिए। बहुत सारे बच्चे हैं +2 के एग्ज़ाम के बाद NEET UG का एग्ज़ाम देते हैं, उसके बाद बच्चों का एडमिशन MBBS में नहीं होता, बच्चे मायूस होके चले जाते हैं। कहाँ, कोई बी फार्मा में चला गया है, कोई और अदर पैरामेडिकल कोर्सेज में चला गया है। तो मैं उनको ज़रूर ये एडवाइस दूंगी, प्लीज़ आप थोड़ा सा सोचिए समझिए, एक बार हमारे पास ज़रूर आए, हम आपको बताएंगे कि BMS करने के एडवांटेज आपका कितना लो बजट हो सकता है। लो से लो बजट के कॉलेजेस अवेलेबल हैं, इसमें क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल ब्रांचेज हैं। अगर आप नॉन क्लिनिकल में जाते हैं तो आप किसी भी अच्छे medical college में एज ए प्रोफेसर लग सकते हैं। अगर आप क्लिनिकल ब्रांच में जाते हैं तो आप कहीं भी अपना क्लिनिक, अपना हॉस्पिटल, अपनी बहुत बड़ी कंपनी, मतलब कुछ भी प्लान कर सकते हैं। तो प्लीज़ shiksha med को कांटेक्ट कीजिए और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।